क्या आपने अभी तक मेरी बहुत ही आसानी के साथ बन जाने वाली हरा ghiya gosht, जिसे kaddu gosht भी कहते हैं, की रेसिपी ट्राई करी है? नहीं करी है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त शाजिया और आप सबका welcome है मेरे channel cook daily with Shazia में। आज मैं अपने दोस्तों के लिए लेकर आई हूँ ज़बरदस्त से बनने वाली हरे घी गोश्त की रेसिपी, जो बनाने में बहुत आसान है, लेकिन इसका टेस्ट इतना ज़बरदस्त होता है ना कि मज़ा आ जाता है खाने के बाद। और जब ये इतनी मज़ेदार बनती है और इतनी टेस्टी होती है तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें। रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए झटपट से स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। अब मैंने यहाँ पर सवा से डेढ़ किलो के करीब का हरा घिया लिया है। इसे अच्छी तरीके से हम प्रॉपरली पील कर लेंगे पहले और पील करने के बाद पहले धो लेंगे और धोने के बाद हमें इसको कट करना है डायमंड शेप में। वैसे तो आप किसी भी शेप पे काट सकते हैं, लेकिन इस डायमंड शेप में काटते हैं ना तो देखने में भी सालन बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। हम पहले हरे घी को काट करके प्रॉपरली रेडी कर लेंगे, फिर ऐड करेंगे हम एक कुकर लेकर के उसके अंदर मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल में ये सब खाने बहुत ही ज़बरदस्त बनते हैं, तो कोशिश करें कि मस्टर्ड ऑयल में बनाएं। मैंने यहाँ पर तकरीबन तीन से चार बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल को कुकर में ऐड करा है और उसे अच्छी तरीके से पहले हम गर्म होने देंगे। और जैसे ही मस्टर्ड ऑयल हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा, हम इसमें ऐड करेंगे हरा घिया जो हमने कट करके रखा है। अच्छी तरीके से हम इसको प्रॉपरली फ्राई करना है। फ्राई करना है मीन्स इसको अच्छी तरीके से इसका जो कच्चापन होगा ना उसे हमें निकाल देना है, क्योंकि कभी भी हम जब सब्ज़ी बनाते हैं ना गोश्त के साथ मिला करके, तो उसकी रॉ स्मेल निकालना बहुत ज़रूरी है। जो सब्जियों की थोड़ी रॉ स्मेल होती है ना वो निकाल देंगे तो ज़बरदस्ती हमारी रेसिपी बनती है। तो बहुत ज़्यादा हमें इसको पकाना नहीं है, बस इसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। और बहुत ही जल्दी ये फ्राई होकर के हल्के से सॉफ्ट होने लगते हैं। बस इसी टाइम पे हम इसको निकाल करके दूसरे बर्तन में रख लेंगे। अब हम ये स्टेप पहले इसलिए कर लेते हैं क्योंकि इसमें हमारे दो काम हो जाते हैं। हरा घिया भी हमारा प्रॉपरली फ्राई हो जाता है और जो हमारा तेल बचा हुआ है वो भी यूज़ हो जाएगा हमारे आगे के प्रोसेस में। अब इसी बचे हुए तेल के अंदर मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को फाइनली या रफली जैसे भी आपका दिल चाहे स्लाइस करके ऐड कर लिए। मैंने तो रफली स्लाइस करके यहाँ पर ऐड कर लिया है और इसे हम अच्छी तरीके से प्रॉपरली सौते करेंगे और करेंगे सॉफ्ट। चूँकि ये रेसिपी हम mutton में बना रहे हैं तो mutton जैसे गलेगा साथ में ही हमारी प्याज भी प्रॉपरली गल जाएगी। अगर चिकन बना रहे होते तो हम फाइनली स्लाइस करते। mutton के साथ ये मोटी स्लाइस करी हुई प्याज भी प्रॉपरली गल जाती है। जैसे ही हमारी प्याज थोड़ी सौते हो जाएगी, थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी, हम इसमें ऐड कर देंगे mutton, जिसे हमने अच्छी तरीके से धोने के बाद एक स्ट्रेनर पे रख दिया था। और mutton को पकाने से पहले हमेशा ख्याल रहे कि उसे तीन से चार पानी से हमेशा पहले धो लिया करें, ताकि इसकी थोड़ी जो बिसान होती है ना वो पहले प्रॉपर निकल जाती है। mutton मैंने यहाँ पर 400 ग्राम यूज़ करा है। साथ में हम ऐड करेंगे mutton के अंदर एक चम्मच खड़ा ज़ीरा और नमक ऐड करेंगे हाथों हाथ, जिससे हमारी प्याज भी सॉफ्ट हो जाएगी और mutton के अंदर भी नमक ना बिल्कुल रच बस जाएगा और ज़बरदस्त ये रेसिपी तैयार होगी। तो छोटी छोटी सी ट्रिक्स हैं, इनको आप ज़रूर अपनाया करिए, बहुत ही लाजवाब सी ये रेसिपी बन के तैयार होगी। नमक मैंने यहाँ पर one and half teaspoon add करा है, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमें mutton को इतना भूनना है कि इसकी सारी रॉ स्मेल निकाल देनी है। थोड़ा सा हम पहले mutton को अच्छी तरीके से सौते होने देंगे, यानी थोड़ी हम इसकी रॉ स्मेल निकालेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट।
तकरीबन तीन से चार मिनट तक हम अच्छी तरीके से इसको भुने देंगे ताकि इसका पानी जो है वो बिसान वाला पानी वो निकल जाए। उसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट को। यहाँ पर फिर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद भी हम इसकी प्रॉपर भुनाई करेंगे। अब हमें इसकी भी रॉ स्मेल प्रॉपर निकाल देनी है, तभी आपका लाजवाब सा mutton तैयार होगा। ये देखिए, प्रॉपर तरीके से हमारा mutton अच्छी तरीके से भुन चुका है और हमारे ना बिल्कुल थिक हो गया है, दानेदार हमारा जो लहसुन भुना था ना, बिल्कुल दानेदार हो चुका है। अब यहाँ पर हम ऐड कर देंगे कुछ सिंपल से मसाले, बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं करनी है हमें। एक चम्मच हम ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ऐड करेंगे हम हल्दी पाउडर। साथ में हम इसके ऐड करेंगे वन एंड हाफ़ टी स्पून के करीब कोरिएंडर पाउडर, धनिया का पाउडर, और बहुत ज़्यादा हम इसके अंदर कोई भी मसाले नहीं ऐड करेंगे। बस सिंपल से ये तीन मसाले ऐड करेंगे। आप यकीन जानिए इन तीन मसालों में इतना ज़बरदस्त मैजिक है ना कि बयान नहीं कर सकते। अब इन मसालों को ऐड करने के बाद हम आधा कप पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से प्रॉपरली मिक्स करने के बाद कुकर को लिड को कर देंगे बंद। दो से तीन सीटी आने के बाद हम गैस की फ्लेम को कम करके इसे तकरीबन पंद्रह मिनट तक सीम आँच पे पकाएँगे और फिर गैस को बंद देंगे बंद और कुकर के लिड को तब तक ओपन नहीं करेंगे जब तक इसकी गैस ऑटोमेटिकली रिलीज़ ना हो जाए। ये देखिए, लाजवाब सा हमारा बिल्कुल mutton गल के बिल्कुल रेडी हो चुका है। हमें इसे प्रॉपरली दो मिनट तक तकरीबन हाई स्पीड के ऊपर भुनाई करनी है। गैस की फ्लेम हमारी बिल्कुल हाई रहेगी और चम्मच को भी हमको प्रॉपरली चलाते रहना है, जिससे हमारी जो प्याज होगी ना वो प्रॉपरली मिक्स हो जाएगी। क्योंकि हरा घिया डालने के बाद हम बहुत ज़्यादा इसको मिक्स नहीं कर पाएँगे। देखिए, बिल्कुल अच्छी तरीके से हमारा सालन बिल्कुल मिक्स हो चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे हरा घिया और दो से तीन बार इसको फिर मिक्स करने के बाद हम कुकर की लिड को डायरेक्टली बंद कर देंगे, क्योंकि हरा घिया भी अपना पानी छोड़ेगा तो हमें पानी की बिल्कुल भी यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। और कुकर के लिड को दो सीटी लगाएँगे हाई फ्लेम के ऊपर और फिर गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद। कुकर के लिड को तब तक ओपन नहीं करेंगे जब तक इसकी गैस ऑटोमेटिकली रिलीज़ ना हो जाए। अब ये देखिए, लाजवाब सा हमारा हरा ghiya gosht बिल्कुल रेडी हो चुका है। हम इसे कवर करके सेम आँच के ऊपर तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए और पकने के लिए देंगे, क्योंकि धीमी धीमी आँच के ऊपर ना जब ये पकेगा ना और भी ज़्यादा इसका टेस्ट इन्हेंस हो जाएगा। यहाँ पर मेरा नमक तो बिल्कुल प्रॉपर है, आप चाहें तो यहाँ पर टेस्ट करके अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, पाँच से सात मिनट के बाद कद्दू ने या हरे घी ने अपना पूरा प्रॉपर तरीके से पानी सोख लिया है और ज़बरदस्त सा भुना भुना सा सालन हो गया बिल्कुल रेडी। अब आप चाहें तो रुमाली हो, चपाती हो, पराठे हो या हो आपके दाल चावल, ये सबके साथ ज़बरदस्त लगती है। सच में एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करके देखें और इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस रेसिपी का फुल मज़ा ले सकें। अब आप चाहें तो मेरी तरह सालन को बिल्कुल भुना भुना सा रख सकते हैं, क्योंकि मैं रोटी के साथ इसको सर्व कर रही हूँ। और अगर आप चाहते हैं थोड़ा सा लूज़ रखना तो थोड़ा बॉइल्ड वाटर डाल करके दो मिनट के लिए इसको धीमी आंच के ऊपर पकने के लिए छोड़ दें। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसकी कंसिस्टेंसी आप सेट कर लीजिए। चलिए भाई, हमारी रेसिपी तो हो गई है बिल्कुल रेडी। हम चले इसको सर्व करने। आप कब बना रहे हैं ये मुझे ज़रूर बताइएगा, है ना इसको बनाना बहुत आसान। चलिए, तो अगर आपको मेरी ये झटपट से बनने वाली ज़बरदस्त सी हरे ghiya gosht की रेसिपी पसंद आ गई हो तो मेरे वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। चलिए तो अपनी दोस्त को दीजिए अब इजाज़त। इजाज़त चाहती हूँ, फिर इंशाल्लाह नई नई वीडियोज़ में नई नई आसान सी रेसिपीज़ के साथ आपसे मुलाकातें होती रहेंगी। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में बहुत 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 याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, एंजॉय your हरा ghiya gosht.